हेलो फ्रेंड्स, आप लोग का मेरे यूट्यूब चैनल P.M. Recipe में बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ एक से बढ़कर एक टिप्स और ट्रिक जो हर किसी के लिए यह बहुत ही यूजफुल होने वाली यह टिप्स है। तो आप लोग वीडियो पे एंड तक बने रहिएगा। अगर आज की टिप्स आप लोग को पसंद आती है तो मेरी वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा। अगर चैनल पे मेरे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, पहली टिप्स देख लेते हैं। तो पहली टिप्स है मेरी फ्रेंड्स हैंड और लेग्स को लेकर। आप लोग देखते हैं कि अगर आप लोग ठंडी हो या गर्मी या बारिश किसी भी समय में अगर आप लोग काम करते हैं या किसी को साबुन निरमा कोई भी चीज़ इन्फेक्शन कर देता है या ऐसे ही काम करते वक्त किसी को कोई भी चीज़ इन्फेक्शन हो जाती है, तो जैसे यहाँ पे आप लोग मेरे ये फिंगर्स देख रहे हैं ये, तो यहाँ पे कभी-कभी क्या होता है कि किसी भी कारण यहाँ साइड साइड में सूजन से आ जाती है और ये दर्द होने लगता है और इतना असहनीय दर्द होता है कि बिल्कुल एकदम सहन के बाहर हो जाता है। तो आज मैं इसी के लिए आप लोगों के लिए टिप्स लेकर आई हूँ कि बिना मेडिसिन बिना भी एक रुपये खर्च किए हुए आप लोग अपने इस तरह से नाखून के दर्द को एक मिनट के अंदर दूर कर सकते हैं, वो भी kitchen के एक सामान से। चलिए देख लेते हैं हमें क्या लेना है kitchen का एक सामान। तो फ्रेंड्स यहाँ पे हमें लेना है kitchen का ये मस्टर्ड ऑयल है, कुकिंग ऑयल, जिससे हम लोग सब्जी उब्जी बनाते हैं, वही या सरसों का तेल है। तो यहाँ पे मैंने इस तरह से तेल को ले लिया है। तो चलिए इसे हम हल्का से गर्म कर लेते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने सरसों के तेल को अच्छे से गर्म कर लिया है। अब हमें इस सरसों को तेल को क्या करना है, जहाँ पे आपके पैर का फिंगर्स है या हाथ का फिंगर्स है, तो इस तरह से हमें गरम गरम ऑयल को हमें अपने इस तरह से फिंगर्स पे लगा लेना है। जहाँ पे आपके सूजन है, दर्द हो रहा है, तो इस तरह से आपको इस तरह से ऑयल को अच्छे से मसाज करना है, गरम गरम इस तरह से लगाना है। और इस तरह से आपको अपने नाखून के पास जहाँ सूजन है, जहाँ दर्द हो रहा है, इस तरह से सरसों के तेल को आपको लगाना है। तो फ्रेंड इस तरह से आप लोग दो से तीन दिन अगर आपके फिंगर्स में, में आपको दर्द हो रहा है तो आप लोग इस तरह से सरसों के तेल को गर्म करके अपने फिंगर्स पे लगा करके अपने दर्द को दूर कर सकते हैं। या बहुत ही बेस्ट टिप्स है फ्रेंड्स, तो आप लोग इस टिप्स को फॉलो करके देख सकते हैं। आई होप फ्रेंड्स यह टिप्स आप लोग को पसंद आई होगी। तो चलिए चलते हैं नेक्स्ट टिप्स की तरफ। अगली टिप्स है मेरी फ्रेंड्स, इस तरह से पुरानी पीलो कवर को लेकर। आप लोग के पास इस तरह से पुरानी पीलो कवर होती है तो आप लोग इसको क्या यूज करते हैं हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। अगर आप लोग इसे फेंक देते हैं तो आप लोग इस वीडियो को देखने के बाद आज से आप लोग पुरानी पीलो कवर को नहीं फेंकेंगे, बल्कि आप लोग इसे संभाल संभाल के रखेंगे, क्योंकि आज मैं आप लोगों को बहुत ही बेस्ट टिप्स और ट्रिक बताऊंगी एक पुरानी पीलो कवर से, जो आप लोग इस वीडियो को देखने के बाद आज से इस पीलो पुरानी कवर को नहीं फेंकेंगे। तो चलिए देख लेते हैं कि इस पुरानी कवर से हम क्या बनाएंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पे ये देखिए मैंने इस एक पुरानी पीलो कवर को ले लिया है। तो इस तरह से हमारी ये पीलो है, तो इसे मैं क्या करूँगी, इस तरह से साइड में यहाँ पे मैं कट लगाऊँगी। तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे मैं कट लगा ली हूँ। तो आप लोग सीजर से या किसी भी चीज़ से इस तरह से यहाँ पे आप लोग होल कर सकते हैं। अब होल करने के बाद हमें क्या करना है, चलिए देख लेते हैं। अब हमें लेना है इस तरह से यहाँ हैंगर। तो आपके पास कोई भी हैंगर है, इस तरह से आप लोग हैंगर को ले सकते हैं। तो चलिए इसमें से मैं एक हैंगर को ले लेती हूँ। तो यहाँ पे मैंने पीलो कवर में जो होल किया है वहाँ पे मैं इस तरह से सबसे पहले मैं पीलो में इसे लगा लूँगी। तो इस तरह से हमें साइड में सबसे पहले पिलो कवर को डाल देना है। डालने के बाद इस होल वाले में हमें इसका ये ऊपर वाला पोर्शन जो है हैंग करने वाला हमें इसमें डाल देना है और डाल के इस तरह से हमें निकाल लेना है। तो चलिए मैं दिखाती हूँ कि इसको मैं किस चीज़ में यूज करने वाली हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से हमें इसे लगा लेना है। तो इस तरह से मैंने पीलो कवर में अच्छे से हैंगर को लगा लिया है। चलिए मैं इसका किस यूज में लाने वाली हूँ मैं आप लोगों को दिखाती हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, आप लोग को इस तरह से पीलो में हैंगर को लगा लेना है इस तरह से। फिर आप लोग क्या करेंगे, इसे बाथरूम वाले बाथरूम वाले गेट में इस तरह से आप लोग को हैंग करना है। तो इस तरह से आप लोग हैंग करके देखिए, ये हमारा एक लॉन्ड्री बैग बन के तैयार हो गया है। बहुत ही बेस्ट तरीका है फ्रेंड्स, आप लोग बिना एक रुपए खर्च किए हुए आप लोग इस तरह से लॉन्ड्री बैग बना के तैयार कर सकते हैं। बहुत ही बेस्ट तरीका है। तो चलिए इसमें मैं किस तरह से इसको मैं यूज करती हूँ वो भी मैं आप लोगों को दिखाती हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, आपके घर में बच्चे बड़े जिसके भी जितने भी नए कपड़े हैं डर्टी हो गए हैं, आप लोग उसे इस तरह से बैग में ऐड कर सकते हैं। जब आपको लॉन्ड्री करना है तो आप लोग इसमें से निकाल सकते हैं। जब आपको नहीं धुलना है तो जितने भी सारे गंदे कपड़े होते हैं आप लोग इस तरह से लॉन्ड्री बैग बना करके उसमें इकट्ठा कपड़े को रख सकते हैं। जब आपको क्लीन करना है तो आप इस लॉन्ड्री बैग में से निकाल के आप लोग कपड़े को धुल सकते हैं। तो फ्रेंड्स, यह बहुत ही बेस्ट तरीका है, आप लोग पुरानी कवर से एक लॉन्ड्री बैग बना के तैयार कर सकते हैं। तो आई होप फ्रेंड्स यह टिप्स आप लोग को पसंद आई है। अगर टिप्स आप लोग को पसंद आई है तो मेरी वीडियो को लाइक और शेयर कर देना। तो चलिए फ्रेंड्स चलते हैं नेक्स्ट टिप्स की तरफ। अगली टिप्स है मेरी फ्रेंड टूथपेस्ट ब्रश को लेकर। आपके घर में बच्चे बड़े या खुद भी कभी-कभी गलती कर देते हैं कि जैसे हम लोग का ब्रश एक ही तरह का है तो आप लोग क्या करते हैं, इसमें आप लोग भूल कर देते हैं, एक दूसरे का ब्रश आप लोग यूज कर लेते हैं, जो कि ऐसा नहीं करना चाहिए। तो आज मैं आप लोगों के लिए बहुत ही बेस्ट टिप्स लेकर आई हूँ, जो आप लोग इस टिप्स को फॉलो करके आप लोग दूसरे का ब्रश यूज करने से बच सकते हैं। अब बहुत ही बेस्ट आइडिया है, आप लोग इस टिप्स को फॉलो कर सकते हैं। फ्रेंड्स, बच्चे कभी-कभी तो ज़्यादा ही गलती कर जाते हैं, बड़े हैं तो कभी ना कभी तो अपना गलती से भूल के कर लेते हैं, लेकिन बच्चे हमेशा ही भूल करते हैं। तो इसे हमें क्या करना है फ्रेंड, इस तरह से ब्रश जैसे आप लोग का कभी-कभी होता है कि जैसे ये ब्रश है तो दो लोग का एक ही तरह का ब्रश हो जाता है, उसमें हमें पहचानने में कभी कभी भूल हो जाती है तो एक दूसरे का हम ब्रश यूज़ कर लेते हैं। तो हमें क्या करना है, मैं बहुत ही बेस्ट टिप्स आप लोगों के साथ लेकर आई हूँ। तो फ्रेंड, इस तरह से हमें लेना है नेल पॉलिश। तो आप लोग अगर हाथ में भी नेल पॉलिश लगाते हैं, लेकिन हाथ में लगाने के बाद आप लोग इस ब्रश में भी लगा सकते हैं। बहुत ही बेस्ट टिप्स है फ्रेंड्स। आप लोग को क्या करना है, इस तरह से ब्रश लेना है और ब्रश में इस तरह से नेल पॉलिश को लगा देना है और बच्चे बड़े को सभी को बता देना है कि यह किसका ब्रश है, किसका ब्रश नहीं है। तो हमें अलग अलग नेल पॉलिश को इस तरह से यूज करना है। तो ये देखिए फ्रेंड, इसमें मैंने ग्रीन लगा दिया है और इसमें मैंने रेड लगा दिया है। तो आपको अलग अलग इस तरह से नेल पॉलिश को यूज करना है और सभी को बता देना है कि कौन सा किसका नेल पॉलिश जिसमें लगा है वही ब्रश उन लोगों को यूज करना है। तो फ्रेंड, इस तरह से आप लोग एक दूसरे का ब्रश भूल से अगर कर लेते हैं तो यह आप लोगों के लिए बहुत ही बेस्ट टिप्स है। फ्रेंड्स, या अपने फ्रेंड ग्रुप में ज़रूर शेयर करना, क्योंकि यह हर किसी के लिए बहुत ही यूजफुल टिप्स है। आई होप फ्रेंड्स आज की टिप्स आप लोग को पसंद आई होगी। अगर आज की टिप्स आप लोग को पसंद आई है तो मेरी वीडियो को लाइक और शेयर कर देना। अगर चैनल पे पहली बार आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो फ्रेंड्स, ऐसे ही न्यू टिप्स के साथ फिर मिलते हैं। तब तक के लिए बाय।